हेलो, नमस्ते जी सभी को। आज मैं करने जा रही हूँ अपने मंदिर की डीप क्लीनिंग। और अगर आपको किसी भी चीज़ की डीप क्लीनिंग करनी है तो सामान सारा बाहर निकाल के तब उसकी आप क्लीनिंग कर सकते हैं अच्छी। तो वैसा ही अब मैं कर रही हूँ मंदिर का सारा सामान निकालने के बाद। अब मैंने पानी और सर्फ ले लिया है। देखो कितना काला हो जाता है मंदिर। धूप बत्ती और जोत जलती है तो उससे हल्का फुल्का धुआँ निकलता है तो पता नहीं लगता कि कितना गंदा हो रहा है, लेकिन जब साफ़ करते हैं देखो कितना काला काला छूट रहा है। तो मैं ऊपर से शुरू करते हुए नीचे तक इसको सारे को अच्छे से रगड़ रगड़ के धो दूँगी और फिर साफ़ पानी से धोऊँगी। बहुत ही ज़्यादा गंदगी हो जाती है। ये मंथली एक बार तो इस तरह क्लीन करना ही पड़ता है, क्योंकि वाइट कलर है, फिर ज़्यादा गंदा दिखाई देता है। और अभी नवरात्रे भी आ रहे हैं तीन चार दिन बाद तो अभी मैं अच्छे से डीप क्लीन तो अब कर दूँगी और नवरात्रि वाले दिन बस जो कपड़ा बिछाऊँगी अब वो कपड़ा चेंज कर दूँगी और माता के कपड़े चेंज कर दूँगी। तो बस उस दिन तो मैं इतना ही करूँगी। तो ये जो ज़्यादा अच्छे से सफाई है वो मैं आज ही कर लूँगी। देखो कितनी चमक आ गई है, एकदम साफ़ कपड़े से फेर रही हूँ तो। प्लाई और ये जो ओम और स्वास्तिक लगे हुए हैं, एकदम चमक जा रहे हैं। देखो चीज़ें तो रख रखाव से ही होती हैं। देखो मैंने पूरा क्लीन कर दिया मंदिर और मैं अब इसमें एक कपड़ा बिछा रही हूँ, जो मैंने ये मैंने सब कपड़े घर में ही बना रखे हैं जो मैं मंदिर में बिछाती हूँ। कपड़ा ला के लेस लगा के और घर में ही बना रखे हैं। मैं ऐसे ही करके एक एक जो भगवान जी हैं इनको स्थापित कर दूँगी यहाँ पे। ये मैंने माता के वस्त्र भी रख लिए हैं क्योंकि जब मैं मंदिर की सफाई करती हूँ तो वस्त्र भी चेंज कर देती हूँ माता के, और नवरात्रि वाले दिन भी चेंज करूँगी। तो आज मैंने इन्हें वस्त्र पहना दिए हैं दूसरे, बल्कि पायल ने पहनाए हैं। और अब मैंने नहा धो के पूजा वूजा कर ली और आज मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं मंदिर में क्या-क्या रखती हूँ, अपने मंदिर में क्या-क्या सामान रखती हूँ। इसकी ड्रोर, नीचे वाली जो ड्रोर है वो मैं आपको दिखाऊंगी। तो ऐसे ही इधर ये गणेश जी भगवान, लक्ष्मी माता, विष्णु भगवान, ये अम्बे गौरी, ये लड्डू गोपाल, गौ माता, हनुमान जी, श्री रामचंद्र जी और ये हैं विश्वकर्मा भगवान जी। और ये हैं मेरे पास दो शंख, एक जो लाल कपड़े पे रखा है वो है दक्षिणावर्ती और ये है वामावर्ती इधर वाला, ये बजाने के काम आता है और जो लाल कपड़े पे है उससे भगवान जी को नहलाते हैं।
ये पूजा हो चुकी है और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि मैं अपने मंदिर की जो ड्रोर हैं दोनों, इन्हें कैसे ऑर्गेनाइज रखती हूँ। ये देखो मैं कुछ लौंग वगैरह साफ़ कर रही हूँ, जो इनमें से बिना फूल वाली हैं उन्हें निकाल के मंदिर में रखूँगी। अब देखो मैं मैं मंदिर की ड्रोर देखो आप कि मैंने कैसे रख रखी हैं, कैसे ऑर्गेनाइज कर रखा है। ये मेरे पास एक बिस्कुट का डब्बा था, बड़ा, बहुत बड़ा है ये। इसमें कान्हा जी के कपड़े ऐसे ऊपर नीचे तय लगा के मैंने सारे एक साथ रख दिए हैं। इस डब्बे को मैंने गोल्डन कलर कर लिया है, तो उससे क्या है ये बिखरते नहीं हैं इधर उधर। अभी एक बास्केट ये है और एक ये बास्केट है, ये मैंने बनाई है। ये एक डब्बा था, उस पर मैंने ऐसे पेपर लगा के ये, तो इसको मैंने थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया ताकि अच्छी लगे लग रखी हुई। अब इन डब्बों में मैंने क्या क्या सामान रख रखा है आप देखिए। ये सर्व औषधि है। जब हम कलश रखते हैं माता की नवरात्रि में तो उसमें डालते हैं इसको। ये मैंने खड़िया रख रखी है और ये इसमें है क्या बोलते हैं उसको, रेड कलर का गेरू। ये गूगल है और ये है सिंदूर, जो तिलक वाला सिंदूर होता है। मैं हरिद्वार गई थी तो वहाँ से थोड़ा ज़्यादा लेके आई थी, तो मैंने डब्बी में भर के रख रखा है और छोटी डब्बी में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ मैं जब मेरा ख़त्म हो जाता है उसमें से। और ये रोली है टिक्का लगाने के लिए और इसमें रखे हैं मैंने डब्बे में काले तिल, ताकि मेरे जब मैं घर पे नहीं हूँ और कोई पूजा कर रहा है तो उसे सब चीज़ मिल जाए। ये हल्दी है टीका लगाने के लिए ही। और इसमें रख रखे हैं उड़द, ताकि जब शनिदेव पे जाते हैं तो बच्चों को ढूंढना नहीं पड़ता कि कहाँ क्या सामान रखा है, वो सब मंदिर में ही उन्हें मिल जाता है, तो वो यहीं से लेके इजीली मंदिर चले जाते हैं। ये सब मैंने यहीं डब्बे में रख रखा है। ये है माता को लगाने के लिए गुलाब का इत्र, ये भी मैंने यहीं साइड में रख रखा है। ये हनुमान जी को टीका लगाने के लिए है, जब अभय और उसके पापा पूजा करते हैं तब वो इससे भगवान जी को टीका लगाते हैं। और ये अब आती है इस वाली बास्केट की बारी। ये मैंने बाज़ार से ऐसे ला कर रखे ताकि ये डिब्बियाँ बिखरी बिखरी ना फिरें। इसमें देखो मैंने रख रखे हैं हल्दी की गांठ वगैरह और जायफल और वो देखो ये बड़े वाला जो है ये जायफल है और ये सुपारी और हल्दी की गांठ इसी में पड़ी है। ये दिखाई देते रहते हैं भाई, दीदी अर भी कई बार आ जाते हैं तो वो पूजा करते हैं तो उन्हें कुछ भी मुझसे पूछना नहीं पड़ता कि कहाँ क्या सामान रखा है। इसमें मैंने मिला कर रख रखे हैं लाल चंदन और चावल। जब सूर्य भगवान को अर्घ देते हैं ना तो जल में लाल चंदन और चावल डालते हैं, तो ये मैंने यहीं रख रखे हैं मिक्स करके, ताकि अलग-अलग डब्बों में से ना निकालना पड़े। तो इसी में से ज़रा सा लेते हैं और डाल लेते हैं। और जो भगवान को अलग से अक्षत चढ़ाते हैं वो मैंने ये पीले करके ये एक डब्बे में ये यहाँ रख रखे हैं, तो इसी में से सब चढ़ा देते हैं भगवान जी को। इसमें मैंने रख रखा है कपूर आरती के लिए, जिससे हम आरती करते हैं।
ये आरती वाला कपूर है। इसमें मैंने रख रखी है पीली सरसों, कई बार ज़रूरत पड़ जाती है तो इसलिए मैंने ये भी यहीं मंदिर में ही रख रखी है। ये है पीला चंदन जो भगवान जी को, लड्डू गोपाल जी को विशेषकर इसी से तिलक लगाते हैं। इसमें मैंने रख रखी है लौंग, जो मैं अभी लौंग साफ़ कर रही थी वो मैंने साफ़ करके इसमें भर के रख रखी हैं। ऐसे ही मैं इसको फिल करके रखती हूँ। जो फूल वाली लौंग होती है वही माता को चढ़ाते हैं, बिना फूल वाली नहीं चढ़ाते। ऐसे ही मैं सब व्यवस्थित करके रखती हूँ। इसमें है हरी इलायची। फ्राइडे को आप माता के लिए जो दिया लगाते हैं उसमें इलायची डालनी चाहिए, माता इससे खुश हो जाती हैं। और ये चंदन है शिव जी भगवान जी के लिए। ये मुझे किसी ने सोमनाथ से ला के दिया था, तब से मैंने ये डब्बी संभाल कर रख रखी है। अभी तो थोड़ा सा बचा है, जब शिव जी भगवान को तिलक करना होता है तो मैं इसी चंदन से करती हूँ। और ये है जिससे लड्डू गोपाल जी को टीका वगैरह चिपकाते हैं माथे पे, तो ये है, इसी में मैंने टीके चिपका रखे हैं उनके ताकि खोए ना। तो ये भी मैं यहीं साइड में इसमें रख देती हूँ। और ये भगवान लड्डू गोपाल जी के लिए इत्र है, उनके लिए भी फ़िलहाल तो मैंने गुलाब का ही ला रखा है। तो ये अभी मैं उनके लिए गर्मियों के लिए चंदन का लेके आऊँगी। ये गुड़ है, जब भगवान सूर्य भगवान को ये चावल और चंदन डालते हैं तो उसमें थोड़ा सा गुड़ भी डालना रहता है चंदन चावल के साथ। तो मैंने गुड़ भी छोटा छोटा काट के यहीं डब्बी में करके और मंदिर में ही रख रखा है, क्योंकि बार बार किचन में कोई जाता नहीं है। और इसमें रख रखे हैं मिश्री और सौंफ। ये इस तरह के डब्बों में मैंने इसलिए रख रखे हैं ताकि सबको दिखता रहे और किसी को पूछना ना पड़े मुझसे कि कहाँ क्या सामान रखा है। तो सब ऐसे इजीली ढूंढ लेते हैं मंदिर में कहाँ क्या रखा है, जो भी पूजा करने बैठता है। तो इसमें है धूप बत्ती, ये बनी बनाई है। अगर बिना बनी भी होती हैं वो वैसी आती हैं जो गिल्ले वाली, वो भी मैं इसी में रखती हूँ। और इस डब्बे में रख रखे हैं मैंने सारे जो कलावे हैं, कच्चा सूत है, क्योंकि कच्चे सूत की भी ज़रूरत पड़ जाती है, और दोनों तीनों कलावे भी मैं इसी में रखती हूँ इस डब्बे में। इससे मंदिर फैलता नहीं है बिल्कुल भी, आपको इजीली सब सामान मिलता रहता है। और इस डब्बे में रख रखा है मैंने, ये कपूर है, मतलब जिससे हवन करते हैं। जो छोटी डब्बी में कपूर है ये वाला, इससे मैं आरती करती हूँ केवल। और ये जब मैं हवन करती हूँ तो उसके लिए मैं ये बड़े वाला कपूर इस्तेमाल करती हूँ। तो ये मैं सौ ग्राम लेके आया, आई थी तो वो रख रखा है। इसमें भगवान जी के पैसे हैं, जो भी हम उन्हें दक्षिणा चढ़ाते हैं तो वो हम यहाँ इकट्ठा करते रहते हैं। फिर कहीं मंदिर में जाते हैं तो वहाँ दान करके आ जाते हैं इसको। तो ये मैं यहीं पर रख दूँगी।
तो इस तरह मैंने ये कर रखा है खाना। ये छो, एक छोटी सी डब्बी है, इसको भी मैंने गोल्डन पेंट करके इसमें भगवान जी के रोज़ के पहनने की माला मैंने रख रखी है। ये मेरी क्रीम की डब्बी थी, इसको मैंने गोल्डन पेंट कर लिया और इसमें मैंने भगवान जी की ये मालाएँ सब जो वो रोज़ पहनते हैं वो इसी में रख दिए हैं। इसका तो धागा भी निकल गया एक साइड से, चलो मैं लगा लूँगी। देखो कितनी सुंदर सुंदर उनकी छोटी छोटी सी मालाएँ हैं। वैसे मैंने भगवान जी के लिए सोने की माला बनवा रखी है और इसमें उनकी जो बिल्कुल नई है वो कभी-कभी पहनते हैं वो मालाएं हैं। ये उनके हाथों के हैं कुछ नए, और एक माला उनकी ये है, उन्होंने अभी पहनी नहीं है, इसमें धागा भी नहीं लगा अभी। तो ये मैंने इस छोटी सी डब्बी में अलग करके रख रखे हैं क्योंकि ये नग वाली हैं तो अलग इनके नग निकल जाते हैं। फिर यहीं भगवान जी का तो, तौलिया रखा है ड्रेस के पास ही उनका, और यहीं मैं ये डब्बी रख दूँगी। तो ये वाला जो ड्रॉर है ये मैं इस तरह रखती हूँ। सब सामान बिल्कुल सामने, सबको इजीली मिल जाए, किसी को ढूंढना ना पड़े बिल्कुल भी। तो ऐसा। चलिए अब दूसरी ड्रॉर देख लेते हैं। इसमें मैंने अपनी सारी किताबें रख रखी हैं जो मैं पढ़ती हूँ। इस थैली में मालाएं हैं, देखो ये मेरी सारी किताबें इस थैली में मालाएं हैं। ये माचिस की डब्बी है जिसमें माचिस रखी हैं सारी, और इसे में सारे लड्डू गोपाल जी के वो हैं मुकुट। और ये रामचरितमानस है। ये कपड़ा जो है जब मैं रामचरितमानस पढ़ती हूँ इसके ऊपर रख के, तो इसके ऊपर मैं ये कपड़ा बिछा लेती हूँ ऐसे, और तब मैं ये पुस्तक इसके ऊपर रख के तब पढ़ती हूँ। तो इस तरह देखो ये ये भगवान जी हैं, श्री रामायण जी महारानी, इन्हीं को मैं पढ़ती हूँ। ये मेरी बृहस्पतिवार कथा है, और ये है आरती संग्रहालय। मेरे पास जो जो किताबें हैं, चालीसा संग्रह, और ये हो गए भक्ति धारा। ये बहुत अच्छी किताब है, इसमें हर व्रत, हर तरह की शादी को लेकर, एकादशी को लेकर सबकी कथाएं हैं। एक सुंदरकांड ये है, इसी में वो भी है चालीसा भी, दुर्गा सप्तशती, ये है कार्तिक महात्म, और ये है महाका महात्म, और ये है वैभव लक्ष्मी माता की किताबें। एक सुंदरकांड ये है, और ये है श्री भगवत गीता। और ये एक डायरी है जिसमें मैं पूजा से रिलेटेड कुछ चीज़ें नोट करती हूँ। और ये है कनक धारा स्रोत, लक्ष्मी माता के लिए इसे पढ़ा जाता है। और मेरे पास ये श्री रामचरितमानस के अलावा एक किताब ये है, श्री भागवत सुधा सागर, सुख सागर जिसे कहते हैं। ये अभी मैंने पढ़नी शुरू नहीं की है। जब मेरी रामचरितमानस ख़त्म हो जाएगी तब मैं इसे पढ़ूँगी। तो मालाओं में मेरे पास ये तुलसी की माला है, रुद्राक्ष की माला है और कमल गट्टे की माला है। मेरे पास स्टपिक की माला भी है, वो मंदिर में नहीं है, वो मेरी अलमीरा में रखी हुई है। तो ये मालाएँ मैं सब एक ही साथ रखती हूँ। इस बॉक्स में मैंने लड्डू गोपाल के सारे जो पगड़ियाँ हैं, उनके मुकुट हैं, वो रख रखे हैं। जिसकी भी ज़रूरत होती है इसी में से निकालते हैं और इसी में रख देते हैं वापस। तो उनके सब मुकुट मैंने एक डब्बे में इसमें एकत्रित करके रख दिए हैं। इससे ये गंदे भी नहीं होते और अच्छे से रखे रहते हैं, धूल भी नहीं लगती, नहीं तो फिर रुआ रुआ सा लग के ही गंदे हो जाते हैं। इसी में मैं ये मोर पंख रख देती हूँ, क्योंकि जिस भी मुकुट पर लगाना होता है तो वो चिपका देते हैं उस पर। ये एक थैली है, इसमें एक बार मेरे पास ड्राई फ्रूट आए थे कई साल पहले, इसी में मैंने अपनी सारी मालाएँ रख रखी हैं। और इसी में मैं एक कपूर की छोटी सी वो डाल देती हूँ, इससे ना मालाएँ स्वस्थ बनी रहती हैं। और ये मेरी घीदानी थी, वो ख़राब हो गई थी थोड़ी सी नीचे से, तो इसलिए मैंने इसको सजा के इसमें बत्तियाँ और माचिस रख दी है। ठीक है, इसको मैंने डेकोरेट किया है। इस वीडियो के एंड में इसको कैसे मैंने डेकोरेट किया है उसकी वीडियो है, देख लेना आप। इसमें घी रखा है यहीं पे, घी और बत्तियाँ माचिस सब मैंने बाहर रख रखी है ऐसे ही। और ये ऑयल भी रखती हूँ मैं, क्योंकि तिल के तेल और घी दोनों की ही जोत जलती है। और ये वही डब्बा है जो मैं बना रही हूँ, जो उसमें ड्रोर में रखा था, जिसमें छोटी छोटी डब्बियाँ रखी हैं, ये मैंने ऐसे सजाया था। और ये म, ये है, इसको मैं पहले स्टील की थी ये, तो इसमें मैं पहले एक बार गोल्डन पेंट कर रही हूँ। ये सूख जाएगा, फिर सेकंड कोट करूँगी। अब मैं इस पर सेकंड कोट करूँगी, अभी तो पहला ही हो रखा है, अब होगा इस पर दोबारा सेकंड कोट। तो सेकंड कोट में क्या है, ये पूरे अच्छे से ऐसे गोल्डन सी दिखेगी बाहर से, दाग दाग से नहीं दिखेंगे इस पर। काफ़ी तेज़ी से वीडियो चला रखा है मैंने, ताकि ना छोटी वीडियो हो, बहुत लंबी वीडियो हो जाती हैं।
देखिए, ये कुछ मैंने मोती लिए हैं इस पर लगाने के लिए, जो एक साइड से प्लेन आते हैं और एक साइड से मोती की शेप होती है उनकी। ये फेविक्विक है, फेविक ग्लू है एक तरह का, उससे मैं इन्हें चिपका दूँगी इस तरह। देखो मैंने ये इस तरह, मेरे पास ये पिंक कलर के भी नग थे। ये दस रुपये का पैकेट आया था, ये दस रुपये के पैकेट में पंद्रह या बीस थे ये। तो देखो ये इस तरह ये मैंने पूरी सजा दी है। और ये एक लेस थी, ये भी दस रुपये मीटर है, तो ये मैं लाई थी एक मीटर और ये मैंने इसके चारों तरफ लगा।